दोस्तों, अगर आपने अभी तक अपना e-kyc वाला राशन कार्ड नहीं बनाया है तो जल्दी से इस वीडियो को देखकर अपना e-kyc वाला राशन कार्ड बना लीजिए। जब भी आप नया राशन कार्ड बनाएंगे तो आपके राशन कार्ड में तुरंत e-kyc हो जाएगी। अगर आप भी e-kyc वाला राशन कार्ड घर बैठे ही मोबाइल से बनाना चाहते हैं तो इस वीडियो को एक लाइक कर दीजिए। Mr TechEr चैनल को अभी तक आपने SUBSCRIBE नहीं किया है तो SUBSCRIBE भी कर लीजिए। दोस्तों, अगर आपको घर बैठे ही अपने मोबाइल से नया वाला राशन कार्ड बनाना है e-kyc वाला, जिसमें e-kyc आपको करी कराई मिलेगी, तो आपको उसके लिए सबसे पहले अपने मोबाइल या लैपटॉप के क्रोम ब्राउजर में आकर यहाँ पर आपको सर्च करना होगा NFSA। जैसे ही आप ये लिखकर सर्च करेंगे, सर्च करने के बाद यहाँ पर फर्स्ट नंबर पर आपको एक लिंक मिलेगा, ration card details on state portals. आपको इस पर क्लिक करना है। जैसे ही आप इस लिंक पर क्लिक करेंगे, आप नेशनल फूड सिक्योरिटी पोर्टल पर आप आ जाएंगे। यहाँ पर आपको बहुत सारे स्टेट देखने को मिलेंगे, ठीक है। आप अपने स्टेट पर क्लिक करके आप राशन कार्ड बना सकते हैं। तो मैं अभी सभी के लिए बता रहा हूं, सभी लोग इससे राशन कार्ड बना सकते हैं। तो आपको क्या काम करना है, ऊपर यहाँ पर आपको साइन इन एंड रजिस्टर वाले ऑप्शन पर आपको आना है। यहाँ पर जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे, आपको यहाँ पर पब्लिक लॉगिन वाले बटन पर आपको क्लिक कर देना होगा। जैसे ही आप पब्लिक लॉगिन वाले बटन पर क्लिक करेंगे, आपके सामने यहाँ पर लॉगिन करने के लिए तीन ऑप्शन दिए गए होंगे। अब आपको लॉगिन यहाँ पर नहीं करना है दोस्तों, अभी हमें अपना e-kyc वाला नया राशन कार्ड बनाना है, तो हमें नीचे आना है। नीचे हमें यहाँ पर एक लिंक मिलेगा, new user sign up here. अगर आप अपना e-kyc वाला नया राशन कार्ड बनाना चाहते हैं तो आप यहाँ पर इस पर क्लिक करके अपना नया राशन कार्ड बना लीजिए। तो यहाँ पर हमें इस पर क्लिक करना होगा। उसके बाद आपके सामने इस तरीके का फॉर्म खुलकर आ जाएगा। अब आपको क्या काम करना है, सबसे पहले आपके सामने यहाँ पर नेम डालने को बोलेगा, तो आपके आधार कार्ड में जो भी नेम है वो यहाँ पर इस बॉक्स में आपको डाल देना है। दोस्तों याद रहे, स्पेलिंग का मिस्टेक नहीं होना चाहिए, वरना आपका राशन कार्ड नहीं बन पाएगा। तो यहाँ पर आपको अपने आधार कार्ड में नाम देखकर लिख लेना है। उसके बाद यहाँ पर इस बॉक्स में आपको यहाँ पर कैलेंडर पर सेलेक्ट करके अपनी डेट ऑफ बर्थ सेलेक्ट कर लेनी है। आपका जो भी जेंडर है वो यहाँ से आपको सेलेक्ट करना है, मेल फीमेल। तो यहाँ पर अभी मैं मेल सेलेक्ट करता हूँ। उसके बाद आपको अपनी यहाँ पर लॉगिन आईडी, जो भी आप लॉगिन आईडी रखना चाहते हैं, आपके नेम हो, आपका मोबाइल नंबर हो, उसे डालकर यहाँ पर सबसे पहले आपको चेक यूजर वाले बटन पर आपको क्लिक करना होगा। अगर वो आईडी आपके लिए अवेलेबल होगी तो यहीं पर शो कर देगा। उसके बाद आपको क्या काम करना है, यहाँ पर आपको कोई स्ट्रॉन्ग सा पासवर्ड बना लेना है। उसके बाद वही पासवर्ड आपको दोबारा यहाँ पर कंफर्म करना है डालकर, ठीक है। अब आपको क्या काम करना है, नीचे वैलिडेशन मोड पर आपको आना है। यहाँ पर इसे यही सेलेक्ट रहने देना है, UIDAI आधार नंबर। अब यहाँ पर नीचे आधार नंबर वाले बॉक्स में आएंगे तो यहाँ पर आपको अपना आधार नंबर डालना है। उसके बाद आपको अपना यहाँ पर वो मोबाइल नंबर डालना है जो आपका चलता हो, पर्सनल मोबाइल नंबर हो, क्योंकि आपके मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी जाएगा, वो ओटीपी हमें यहीं पर डालना होगा। अब दोस्तों यहाँ पर आपको अपना ईमेल आईडी डालना है। उसके बाद आते हैं हम साइड में। उसके बाद यहाँ पर आपको अपना स्टेट सेलेक्ट करना होगा, जिस भी स्टेट में आप रहते हैं। यहाँ पर आप देख पा रहे हैं सभी स्टेट का आप ration कार्ड यहाँ से बना सकते हैं। तो यहाँ पर बहुत सारा स्टेट आपको देखने को मिल रहा है, तो मैं यहाँ पर उत्तर प्रदेश सेलेक्ट करूंगा। उसके बाद यहाँ पर आपको अपना डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करना है, जो भी आपका डिस्ट्रिक्ट होगा वो यहाँ पर सेलेक्ट करना है। आपका जो भी तहसील गांव वगैरह लगता होगा वो यहाँ पर आपको सेलेक्ट करना है। उसके बाद आपको अपना टाउन यानी कि विलेज सेलेक्ट करना है। यहाँ से जो भी आपका टाउन विलेज लगता होगा वो यहाँ पर आपको सेलेक्ट कर देना है। उसके बाद यहाँ पर एड्रेस वन में आपको अपना हाउस नेम वगैरह डाल देना है और एड्रेस टू में यहाँ पर आपको अपना आसपास के एरिया का नाम, लोकेलिटी या फिर अपनी कॉलोनी का नाम डाल देना है। यानी कि आपको एड्रेस वन और टू में आपको अपना एड्रेस फिल करना है, ठीक है। अब उसके बाद यहाँ पर आप जिस भी एरिया में रहते हैं, गांव, कस्बा, शहर, जो भी हो, उस एरिया का आपको यहाँ पर अपना पिन कोड डाल देना है। उसके बाद यहाँ पर ये कैप्चा कोड आपको सॉल्व करना है, पांच माइनस तीन यानी कि हमारे पास बचा दो, तो यहाँ पर हम दो डालकर इसे सॉल्व कर देंगे। उसके बाद हमें अपना यहाँ पर रिमार्क्स डालना है। रिमार्क्स में आप कुछ भी लिख सकते हैं। उसके बाद आपको नीचे आना है। नीचे आने के बाद यहाँ पर आपको ये दो बॉक्स मिलेंगे, आपको इन दो बॉक्स पर टिक करना है, जैसे कि I agree वाले बॉक्स पर और आई हियर बाई डिक्लेयर वाले बॉक्स पर हमें टिक करना है। जैसे ही आप इस पर टिक कर देंगे उसके बाद यहाँ पर नीचे आपको एक सबमिट का बटन देखने को मिलेगा। जैसे ही आप सबमिट करेंगे, आपने जो भी मोबाइल नंबर यहाँ पर डाला होगा, जो चलता होगा, आपको उस मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी जाएगा। ओटीपी डाल सबमिट करने के बाद आपका फॉर्म पेंडिंग में चला जाएगा और आपका फॉर्म बहुत ही जल्द अप्रूव्ड कर लिया जाएगा। जब भी आपका ration कार्ड बनकर तैयार हो जाएगा, आपने जो भी मोबाइल नंबर डाला था उस मोबाइल नंबर पर एक एसएमएस भेज दिया जाएगा एनएफएसए की तरफ से कि आपका ration कार्ड बनकर तैयार हो चुका है e-kyc वाला। अब आपको यहाँ पर e-kyc नहीं करानी है, e-kyc करी कराई आपको मिल जाएगी। आप आधार नंबर वगैरह सब डालेंगे, वहीं पर आपकी e-kyc वगैरह हो जाएगी। तो जैसे ही आपके पास मैसेज आ जाएगा, आप कुछ दिनों के बाद अपने कोटेदार के पास जाकर अपना ration कार्ड नंबर दिखाकर अपने ration कार्ड को ले सकते हैं। अगर दोस्तों आप अपना ration कार्ड लिस्ट में नाम देखना चाहते हैं तो उस टॉपिक पर भी मैंने वीडियो बनाया है। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैं अपना ration कार्ड लिस्ट चेक करने का वीडियो का लिंक दे दूंगा, आप उस वीडियो को भी देख लीजिए। अगर आपका ration कार्ड बन गया होगा तो लिस्ट में आपका नाम आ जाएगा, अगर नहीं बना होगा तो लिस्ट में आपका नाम शो नहीं करेगा दोस्तों। तो आशा करता हूं दोस्तों आप समझ गए होंगे आपको अपना e-kyc वाला नया ration कार्ड किस तरीके से बनाना है। अगर आपने अपना ration कार्ड बना लिया हो इस वीडियो को देखकर तो इस वीडियो को एक लाइक कर दीजिए। Mr TechEr चैनल को अभी तक आपने SUBSCRIBE नहीं किया है तो SUBSCRIBE भी कर लीजिए। Thank you friends, thanks for watching.